जय हिंद। एक बार फिर आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि airforce के एक्स ग्रुप और वाई ग्रुप की तैयारी कैसे करनी है। तो सबसे पहली चीज़ ये है कि इस वीडियो को पूरा देखना, क्योंकि अगर आप रियल में चाहते हैं कि आपको पता चले कि किस तरीके से अपने एक्स और वाई ग्रुप की तैयारी कर सकते हैं काफ़ी अच्छे तरीके से घर पे ही without any kind of coaching, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। मैं इसमें हर चीज़ एक्सप्लेन करूँगा कि कैसे कैसे कौन सा सब्जेक्ट कैसे करना है, ठीक है। और इसके अलावा सबसे पहले मैं बता देता हूँ, जिस भाई ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर ले, आपको airforce के रिगार्डिंग काफ़ी हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। और इसी के साथ अगर इसको फिर भी कोई डाउट हो तो पर्सनली मेरे को मेरे इंस्टाग्राम पे at the rate A Y U S H S A I N I nine nine पे मैसेज कर सकता है। I will be there to help you. मैं तुम लोगों की जो भी प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व कर दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो बिना किसी टाइम पास के। तो सबसे पहली चीज़ मैं बात करूँगा एक्स ग्रुप के फिजिक्स के बारे में। तो मैंने जो पिछली वीडियो डाली थी जिसमें मैंने जस्ट थोड़ा सा मेरे बारे में बताया था कि मैंने किस तरीके से तैयारी करी थी, तो उसमें काफ़ी बच्चों के कमेंट आए थे कि भाई आपने फिजिक्स कैसे करी, फिजिक्स की बुक्स कौन सी हैं या फिर कौन सी कोचिंग लेनी है, ये सब, और क्वेश्चन कैसे आते हैं, न्यूमेरिकल ज़्यादा आते हैं नहीं। तो मैं सबसे पहले आपको एक चीज़ बता देता हूँ, जो airforce में जो फिजिक्स का पेपर आता है मॉडरेट टू टफ लेवल आता है, ईजी नहीं कह सकते airforce के फिजिक्स के पेपर को, कैसे कोई भी आया और करके चला जाएगा और पास हो जाएगा, तो ऐसा कुछ नहीं है। सबसे पहले 25 नंबर का आता है, उसमें आपको कम से कम 10 नंबर स्कोर करने हैं और बेटर होगा कि आप 15 प्लस स्कोर करें। और फॉर द सेम आपको कौन सी बुक पढ़नी है वो मैं बता देता हूँ। अगर आप लूसेंट पढ़ सकते हो तो लूसेंट पढ़ लीजिए, काफ़ी सही है। लेकिन अकॉर्डिंग टू मी लूसेंट में थोड़ा सा ज़्यादा दे रखा है कि छोटे छोटे सीक्वेंस वाइज है, लेकिन ज़्यादा दे रखा है, समझा थोड़ा कम रखा है। तो इसके लिए बेटर होगा आप सब ट्वेल्थ पास आउट हो तो आपके लिए सबसे बेटर है कि आप अपनी इलेवेंथ और ट्वेल्थ की फिजिक्स की बुक सबसे बेटर तो प्रिपरेशन के लिए इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक्स के अलावा तो कुछ हो ही नहीं सकता फिजिक्स के लिए। आप एक काम कर सकते हैं डेली, जो मैं आप लोगों को स्ट्रेटजी बता दूँ, अगर आप वो फॉलो करें डेली इलेवेंथ का लाइक दस पंद्रह दस बारह चैप्टर उसमें होंगे, दस बारह ट्वेल्थ में होंगे। तो डेली का आप अभी तक टाइम आपके पास डेली आप क्या कर सकते हैं कि एक चैप्टर डेली सोल्व करें डेली लाइक। और इसके साथ जब आप पूरा चैप्टर सोल्व करें, आपको पढ़ना कैसे है, पढ़ना ज़्यादा नहीं है, डीप नहीं, जितने उसमें मेन फॉर्मूले हैं, मेन कॉन्सेप्ट है, और जो जो भी क्वांटिटी लाइक ऐसे दी है कि कौन सी फिजिकल वेक्टर क्वांटिटी है, कौन सी स्केलर क्वांटिटी है, इसका क्या फॉर्मूला है, इसका क्या प्रिंसिपल है, जैसे इलेक्ट्रिक मोटर, इलेक्ट्रिक जनरेटर, इनके क्या प्रिंसिपल है, थर्मोडायनामिक्स थर्मोडायनामिक्स मैं करवा रहा हूँ, उसमें कोई दिक्कत नहीं। और इसके अलावा आपको दे ट्रांसफार्मर किस प्रिंसिपल पे बेस है, रेजिस्टेंस को पैरेलल में कैसे जोड़ते हैं, सीरीज में कैसे, इंडक्टेंस, कैपेसिटेंस, ये सब ऐसे इंपॉर्टेंट। थोड़ा थोड़ा आप बेसिक खुद पढ़ो। और सबसे ज़रूरी जो चीज़ की पॉइंट जिसको मैं बोल सकता हूँ वो प्रैक्टिस। डेली आपको प्रैक्टिस करनी ज़रूरी है।
कितना टाइम, कम से कम एक से दो घंटा आप डेली दोगे ना airforce के लिए, एक्स एक्स और वाई दोनों के लिए बोल रहा हूँ कि कम से कम डेढ़ दो घंटा दोगे ना, तब जाके आपका एक्स वाई ग्रुप आसानी से क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, बाहर कोचिंग की कोई ज़रूरत नहीं है। और फिजिक्स के लिए मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि फिजिक्स के लिए मैंने इसीलिए फिजिक्स थोड़ी सी टफ रहती है, इसलिए मैंने ये भी प्लान किया था कि डेली मैं भी एक दो मॉक डालूंगा। तो मेरा कहने का मतलब वो पूरे सफिशिएंट नहीं कह सकता मैं कि आपको सौ नंबर आएंगे, लेकिन हाँ अगर आपने वो मॉक करे आपको काफ़ी हद तक फिजिक्स की समझ आ जाएगी, आपको पता रहेगा कि फिजिक्स में कहाँ से क्वेश्चन उठते हैं और किस तरीके के क्वेश्चन उठते हैं। तो उसमें मैंने अभी थर्मोडायनामिक्स शुरू करा है और इसके साथ मैंने मॉक शुरू करा है कि मॉक में इन द सेंस मैं पूरे कंप्लीट फिजिक्स में से कुछ क्वेश्चन उठाऊंगा जो airforce में पिछली बार पूछे गए हैं या फिर इस बार पूछे जा सकते हैं, तो वो सारे मैं करवा रहा हूँ फिजिक्स में। तो फिजिक्स के लिए आपको मैंने बता दिया, आप चाहो तो लूसेंट पढ़ सकते हो, अरिहंत पढ़ सकते हो, एन सी ई आर टी मैं प्रीफर करूँगा आप लोग एन सी ई आर टी से जो भी बेसिक बेसिक फॉर्मूले और जो भी कॉन्सेप्ट वो आप कर लें, कोई दिक्कत नहीं है। एन सी ई आर टी बेस्ट है क्योंकि एन सी ई आर टी में कुछ गलत भी नहीं मिलेगा, बाकी बुक्स का कुछ गलत भी हो सकता है उसको मैं कह नहीं सकता, लेकिन ये है कि प्रैक्टिस मेन है, इसमें काफ़ी मेन है। फिजिक्स काफ़ी रोल प्ले करती है इसमें, जो एक्स एक्स ग्रुप का जो पेपर होता है इसमें, तो फिजिक्स की तैयारी आपको अच्छे से करनी होगी और डेली प्रैक्टिस मारो। और इसी के लिए मैं प्रैक्टिस सेट करवा रहा हूँ, आप उन प्रैक्टिस सेट को जरूर सोल्व करें। आप लोग देखते नहीं हो उसको, वीडियो में एट्टी टू नाइन्टी व्यूज़ आ रहे हैं, क्या मतलब है यार, मैं क्यों बना रहा हूँ फिर, तुम लोगों के लिए बना रहा हूँ। अगर तुम लोग अच्छे से देखोगे, लाइक अच्छे व्यूज़ आएंगे, अच्छा फीडबैक आएगा, मैं तुम्हें और कर और बना के दूंगा ताकि तुम लोगों का अच्छे से हो पाए। चलो कोई नहीं, ये फिजिक्स था। इसके बाद मैं बात करता हूँ मैथ्स की। मैथ्स के लिए भी काफ़ी लोग पूछ रहे हैं सर कैसे करना है मैथ्स, कैसे क्या सब है। तो भाइयों बात ऐसी है, सिर्फ ग्यारहवीं बारहवीं के फॉर्मूले, सिर्फ और सिर्फ फॉर्मूले, फॉर्मूले के अलावा मैथ्स में कुछ नहीं आना। प्रोबेबिलिटी देख लो या और कोई भी सब्जेक्ट देख लो, आप सब में फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आएगा। मैथ्स तो बिल्कुल ईजी, ट्रिगो ट्रिग्नोमेट्री बहुत इंपॉर्टेंट है मैथ्स में, क्योंकि हर जगह घुसा देंगे वो, मैट्रिक्स में भी, डिटर्मिनेंट में भी, इंटीग्रेशन में भी, डिफ्रेंशिएशन में भी, हर जगह ट्रिग्नोमेट्री तो घुसा ही देंगे। तो ट्रिग्नोमेट्री आप अच्छे से करो, बाकी सारों के फॉर्मूले अगर आपको ये नहीं पता कि फॉर्मूले किस तरीके से करने हैं उसके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा, लेकिन उसके लिए आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको चाहिए या नहीं चाहिए। तो मैथ्स काफ़ी है, मैथ्स पे ज़्यादा टाइम स्पेंड करेंगे नहीं, क्योंकि मैथ्स में सिर्फ आपको फॉर्मूला बेस करना है। अब इसके बाद बात करते हैं इंग्लिश, जो कि एक्स और वाई ग्रुप दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। और एक चीज़ ये आपको मेरिट में लाने के लिए बहुत हेल्पफुल होती है, क्या? इंग्लिश। इंग्लिश के लिए आपको क्या करना है, इंग्लिश में मैं आपको सबसे पहले बेसिक बता देता हूँ। इंग्लिश का जो की पॉइंट की जो होती है वो क्या होती है। बुक की बात करूँ तो अगर किसी की इलेवेंथ और ट्वेल्थ में ग्रामर है तो आप वो पढ़ सकते हो, या फिर आप अरिहंत की बुक ले लो इंग्लिश के लिए, या लूसेंट की ले लो, कोई भी एक ले लो इंग्लिश जिसमें ग्रामर हो सारी, ऑलमोस्ट जैसे पैसिव, नरेशन, वर्ब, पैसेज, ये आर्टिकल, मॉडल, वर्ब, ये सारी चीज़ें हों जिसमें आपको प्रैक्टिस के लिए थोड़ा मिल जाए और आपकी थोड़ी ग्रामर के लिए कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो सके, ठीक है। तो इंग्लिश का मेन सीन ये है कि इंग्लिश में ग्रामर, वो जो पैसेज आता है तीन से चार नंबर का, आप लोगों को उसके लिए क्या करना है, अनसीन पैसेज कम से कम पाँच दस बार सोल्व करके देखने हैं। अगर आपने वो सब कर लिया तो आप वो चार नंबर तो आपके कहीं नहीं गए। स्टिल आप चाहते हो कि उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाऊँ, आपको अनसीन पैसेज कैसे पढ़ना है, कैसे क्वेश्चन सोल्व करना है, तो उसके लिए भी मेरे को कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। इसके अलावा बात करते हैं वर्ब, नरेशन, पैसिव वॉइस, ये सारे एक एक दो दो आते हैं और ये हर बार ही आते हैं। और इनके ऊपर मैं वीडियो बना दूंगा ग्रामर के रिगार्डिंग कि एक बार जैसे मैंने एक बार नाउन टू वर्ब में कैसे कन्वर्ट करना है इसके ऊपर एक वीडियो बना रखी है, अगर किसी ने नहीं देखी तो जाके देखो और कमेंट में बताओ कि कैसी है वो। इसके अलावा बाकी जो भी ग्रामर है अंग्रेजी की उसके बारे में मैं बता दूंगा आपको, उस पर भी हर एक टॉपिक पे थोड़ी थोड़ी वीडियो बना दूंगा कि कैसे क्वेश्चन आते हैं, ताकि आप लोगों को आइडिया लग जाए कि वाई ग्रुप के और एक्स ग्रुप की अंग्रेजी की तैयारी कैसे करनी है। लेकिन अंग्रेजी के लिए मैं बोल रहा हूँ daily practice with concept. Passive voice के जितने टाइप होते हैं हर टाइप को करके देख लो एक बार, और उनका कॉन्सेप्ट आपको याद होना चाहिए कि कैसे इसमें सब्जेक्ट को वर्ब में, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट में कन्वर्ट किया, इस तरीके से सारी चीज़ें आपको क्लियर होनी चाहिए। और अब फाइनली अपन बात करते हैं वाई ग्रुप की। तो वाई ग्रुप ग्रुप वालों के लिए बता दिया भाई, वाई ग्रुप मोस्टली उन्हीं का क्लियर होता है जिनकी अंग्रेजी में ठीक ठाक पकड़ होती है, या तो उनकी अंग्रेजी में ठीक ठाक पकड़ो या फिर उनकी जीएस में ठीक ठाक पकड़ो। अगर आपने अंग्रेजी में पंद्रह प्लस स्कोर कराया तो आप इधर अगर ट्वेंटी प्लस भी करेंगे तो चांसेज आपके क्या आप आराम से पास हो जाए। तो वाई ग्रुप की जो मैथ है टेंथ लेवल की मैथ है, इसमें मैंने टॉपिक आपको पहले भी बताया था, ये जैसे प्रॉफिट लॉस, परसेंटेज, एवरेज और प्रॉफिट लॉस आई गया, परसेंटेज, ये सब, इन्हीं को आपको बार बार प्रैक्टिस करनी है। इतनी प्रैक्टिस की लाइक इसमें कैसे भी क्वेश्चन आ जाए, ट्रिकी क्वेश्चन कैसे भी आप इनको आसानी से सोल्व कर सकें। करेंसी वगैरह जीके में करेंसी वगैरह आप कर लो, रीजनिंग में सीक्वेंस सीरीज हो गया, ये नॉर्थ साउथ ये डायरेक्शंस की बात हो गई, मिरर इमेज, वाटर इमेज, ये भी हर बार पूछते हैं, ये आपको अच्छे से क्लियर होना चाहिए। इसके अलावा जो प्रैक्टिस की बात करें तो प्रैक्टिस में आप एस के की बुक आती है वो भी ले सकते हो, अरिहंत की बुक आती है वो भी ले सकते हो। बुक में एज इन कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो भी आप लो उसमें प्रैक्टिस ज़रूर करना। मेन समझ रहे हो क्या बोल रहा हूँ कि कोई भी बुक लो आप, प्रैक्टिस ज़रूर करना, प्रैक्टिस बहुत ज़रूरी है। देखो सिर्फ वीडियो देखने से कि लाइक कैसे करना है क्लियर क्या सब है, मैं बना दूंगा रोज़ वीडियो, मेरे को कुछ नहीं जा रहा, लेकिन आप लोगों का नुकसान होगा उससे कि रोज़ आप सिर्फ देख रहे हो कि यार यार इस भाई ने ये बता दिया कैसे तैयारी करनी है, ये सब वो सब। ऐसा करने से कुछ नहीं होगा भाई। आप जब तक आप खुद डिसाइड नहीं करोगे कि आपको कैसे इसको सोल्व करना है, कैसे पढ़ना है, तब तक कोई फ़ायदा नहीं है। तो बता दिया डेली प्रैक्टिस और ठान लो कि भाई airforce ज्वाइन करना है। भाई मैंने पांच बार क्लियर इसी वजह से कर लिया कि हाँ भाई था कि करना है भाई ज्वाइन, कुछ भी हो जाए करेंगे। लेकिन वो जो ड्यू टू सम रीजन्स, जो भी मेडिकल रीज़न हुए, जो भी उनकी वजह से नहीं हो पाया, लेकिन चलो फाइनली हो गया, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन याद रहे कि तुम्हें करना है तो तुम्हें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी डेली। फिर भी अगर किसी को कोई भी डाउट हो आप मेरे को मेरे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, I will be there to help you. फिर और इसके अलावा पर्सनल डाउट पूछना तो आप मेरे को मेरे Instagram I D at the rate Ayush Saini nine nine पे मेरे को मैसेज करके बताएं। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी, तो वीडियो को शेयर भी करें उन भाइयों के साथ जो airforce की तैयारी कर रहे हैं, और जैसा भी आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you, जय हिंद, जय भारत।